कर्नाटक तमिलनाडु से Rajasthan के सीकर जिले में जा रहे श्रमिकों की बस नेशनल हाईवे 27 पर काटूंदा गांव के पास अनियंत्रित होकर पलट गई। हादसे में चालक सहित 15 श्रमिक गंभीर रूप से घायल हो गए। सभी घायलों को मांडलगढ़ अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं सूचना मिलने के बाद विधायक गोपाल खंडेलवाल और समाजसेवी मनोज सनाढ्य अस्पताल पहुंचे और घायलों की कुशल क्षेम पूछी। साथ ही घायलों के उपचार की माकूल व्यवस्था भी कराई।